Hello friends, welcome to my YouTube channel learn by Sonu Sharma. आज इस वीडियो में हम जानेंगे unit five arithmetic progression AP class tenth NCERT की बुक में से करेंगे एक्सरसाइज 5.2 का question number fifth. Find the number of term in each of the following APs. इसमें हमें नंबर ऑफ टर्म्स निकालनी है कि कितनी नंबर ऑफ टर्म्स से कंसिस्ट है ये एपी। तो पहली AP seven thirteen nineteen up to dash dash two zero five. तो इसमें जो लास्ट टर्म है वो 205 है, यही हमारा ए एन होगा। तो लिख देंगे A N is equal to A plus N minus का वन इंटू का डी, ये फॉर्मूला है। अब ए एन की वैल्यू 205 है, ए की वैल्यू सेवन है, प्लस एन की वैल्यू एन माइनस का वन और डी की वैल्यू डी की वैल्यू है ए टू माइनस का ए वन, मीन्स थर्टीन माइनस का सेवन इज थर्टीन माइनस का seven is equal to thirteen में से सेवन घटाएंगे सिक्स बचेगा, सिक्स आ गया हमारा कॉमन डिफरेंस डी, ये आ गया सिक्स डी। अब टू जीरो फाइव है और ये माइनस का सेवन इधर जाएगा तो ये बचेगा one ninety eight is equal to N minus का वन इंटू का सिक्स। अब ये वन नाइन्टी एट अपॉन में सिक्स आ जाएगा क्योंकि उधर मल्टीप्लाई में है, तो सिक्स से इसे कैंसिल कर देंगे, थ्री जा थ्री जा, तो thirty three N is equal to thirty three, ये वन उधर जाकर पॉजिटिव हो जाएगा तो n is equal to thirty four. तो इसमें जो एपी की वो टर्म होंगी वो होंगी थर्टी फोर। अब ऐसे ही सेकंड पार्ट देख लेते हैं इसका, तो इसमें लिख देंगे the number of terms are thirty four, इसमें जो नंबर ऑफ टर्म होंगी वो थर्टी फोर होंगी। सेकंड एपी है eighteen comma fifteen one two comma thirteen comma dash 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 minus का फोर्टी सेवन। तो इसमें वही A is equal to eighteen, D is equal to A two minus का ए वन। ए टू जो होगा वो जाएगा फिफ्टीन टू जा थर्टी, थर्टी और one thirty one, thirty one upon two, A two हो गया माइनस, मिक्स्ड फ्रैक्शन में दे रखा है ये ए टू और ए वन है एटीन गिवन। अब एलसीएम इसका टू आ जाएगा, माइनस का थर्टी सिक्स, थर्टी वन माइनस का थर्टी सिक्स अपॉन टू, ये बचा माइनस का फाइव अपॉन टू, ये इसका आंसर, ये डी आ गया कॉमन डिफरेंस। अब उसी तरह ए एन हमें दे रखा है माइनस का फोर्टी सेवन, क्योंकि ये इस टर्म की लास्ट टर्म है, तो लिख देंगे Y A N is equal to A plus N minus का वन इंटू का डी। ये ए एन का फॉर्मूला लगा देना। अब ए एन की वैल्यू माइनस का फोर्टी सेवन है, ए की वैल्यू एटीन है और एन हमें निकालना है, और डी की वैल्यू डी की वैल्यू हमने निकाली माइनस का फाइव अपॉन टू। अब इसे सॉल्व कर लेंगे, ये माइनस का फोर्टी सेवन है, ये माइनस का एटीन, ये पॉजिटिव एटीन है, उधर जाकर माइनस का एटीन हो जाएगा, ये एन माइनस का वन, इसे सॉल्व करेंगे तो फाइव एन माइनस का फाइव एन अपॉन टू और पॉजिटिव फाइव अपॉन टू आ जाएगा। अब इन दोनों को माइनस माइनस हो जाते हैं प्लस, और साइन माइनस का ही लगेगा, माइनस का सिक्सटी फाइव हो जाएगा ये। अब इसका ले लेंगे हम फाइव एन प्लस फाइव, और ये टू जो है ये इधर पहुंच जाएगा क्योंकि हम एलसीएम ले लेंगे तो उधर टू पहुंचा देंगे, तो मल्टीप्लाई में पहुंचेगा तो माइनस का ये हो जाएगा वन थर्टी, ये वन थर्टी माइनस का हो जाएगा। अब माइनस का फाइव एन प्लस फाइव, अब, अब इसमें हमें फाइव दिख रहा है कि दोनों में कॉमन है तो हम फाइव जो है कॉमन ले लेंगे। अब माइनस का वन थर्टी, ये फाइव एन उधर जाकर माइनस का हो जाएगा और अपॉन में आ जाएगा माइनस का फाइव, एन की वैल्यू खाली करने पर माइनस से माइनस कैंसिल हो गया, फाइव टू जा टेन, फाइव सेवन जा थर्टी फाइव, तो n is equal to twenty seven n की वैल्यू आ गई। तो इसमें एपी में कितनी टर्म होंगी, इसमें होंगी ट्वेंटी सेवन टर्म्स। ऐसी और भी वीडियो देखने के लिए मेरे चैनल को अभी सब्सक्राइब करें। वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करें, शेयर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें।